नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे YouTube चानल पर जिस पर हम आपको बताते है कि किस तरह आप किस को कैसे अपने वश में कर सकते हैं, किसी को कैसे अपना बना सकते हैं, अपना खोया हुआ प्यार वापिस पा सकते हैं आज पिर एक ऐसा ही आसान सा मंत्र एक ऐसा ही आसा वशीकरण का टोटका जो आज मैं आपके लिए लेकर आए हूँ अगर आप इस वशीकरण विधी को बताए गए तरीके से संपन करते हैं तो निश्टित रहिए आपका मनचाहत कार्य पून होगा और वो व्यक्ति जिससे आप प्रेम करते हैं आपके वश में हो जाएगा तो आईए बताती हूँ कि वो विधी क्या है पर उससे पहले उस सामगरी के बारे में आपको बताते हूँ जिससे हम इस वशीकरण में आवशचता होगी और वो सामगरी मातर एक कागस है जी हाँ मात्र एक कागस की मदद से किस तरह किसी को वश में कर सकते हैं या आज मैं आपको बताऊंगी हमें चाहिए एक कागस और एक मारकर इस कागस और इस मारकर की मदद से आप किस तरह किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं और देखिए किस प्रकार एक सिद्ध मंत्र के उचारण से वो व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा तो आईए मैं आपको बताती हूँ कि आपको करना क्या है आपको एक plain paper लेना है और ये कागस सफेध होना चाहिए तो बहुत बढ़िया रहेगा अब इस कागस पर उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं उसके बाद कागस को फोल्ड करना है दर्श को कागस छोटा ही होना चाहिए जादा बड़ा कागस लेनी की आवशक्ता नहीं है तो इस तरह इसका अगस को forward कर लेंगे इसे अपने हाथ में रखेंगे और जो मंत्र में आपको बताने जा रही हूँ उस मंत्र का उच्चारन करें जब उस मंत्र को 21 बार उच्चारन करेंगे तो जो व्यक्ति है जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं वो पूर्णता आपके वश में हो जाएगा पूर्ण रूप से सिर्फ और सिर्फ आपका ही होकर रहेगा तो आईए मैं आपको बताती हूँ कि वो मंत्र क्या है वो सिद्ध मंत्र क्या है जिसके परियोग मात्र से एक व्यक्ति एक इंसान आपके वश में हो सकता है तरहा इस मंत्र का 21 बार उच्चारन करना है उसके बाद ये जो कागस है इसको 3 घंटे के लिए मात्र 3 घंटे के लिए सुरक्षित स्थान पर रखना है मतले कि साफ स्थान पर जहां किसी भी प्रकार की अपवित्र वस्तू या सामगरी ना हो जैसे आप इसे मंदिर में रख स क्योंकि मंदिर से पवित्र और को इस्थान नहीं होता तो इसे आप मंदिर में रख सकते हैं 3 घंटे के बाद इस कागस को निकाल कर इसे जला देना है इसे जलाने पर इसकी जो राक बनेगी उसे इखटा कर लेना है अब इस राक को आपको बहते हुए पानी में प्रवा कर कि विधी उसी अनुसार करनी है जिस तरह मैंने आपको बताई है जो सही तरीका है उसी तरह से इस वशीकरण को कीजिएगा सही तरीके से मंत्र उच्चारण कीजिएगा और उस व्यक्ति को अपना बनाईए दर्शको मैं आपको बताना चाहती हूं कि अगर आपकी कोई समस्य आप किसी चीज से परेशान है तो आप हमारे गुरू जी से फोन कर सकते हैं अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं